आलिया भट खाली में लंदन में हुए एक चारिटी इवेंट होप काला में नजराए इस इवेंट को आलिया भट ने होस्ट किया जिसे सलाम बॉंबे फाउंडेशन की और से और्गनाईज किया गया था यस दुरान आलिया भट को दो जवर्दस्त लुक में देखा गया था जो इस समय सोशल मीडिया पर खुब वाइरल भी हो रही है साथी में आलिया का गाया गाना एक कुड़ी भी काफी वाइरल हो रहा है आलिया ने एक तो वाइट कलर की साड़ी पहनी थी और एक वाइन कलर का गाउन जो है एक तरफ उनकी 30 साल पहले साल 1994 की बनाई साड़ी के चर्चे हो रहे हैं वहीं गाउन के साथ पहनी उनकी मेहंगी और रॉयल ज्वैलरी ने सबका ध्यान अपनी और खीचा में इवन के लिए आलिया ने सेलिब्रिटी डिजाइनर अबुजानी संदीब खोसला की विंटेज साड़ी चूस की ये हैंडमेट आईविरी फ्लॉरल रेशम साड़ी को 30 साल पहले बनाया गया था इस साड़ी के साथ आलिया ने स्टाइलिश ब्लाउस केरी किया था कर तयार हुई थी साड़ी और डिजाइन का कलर कॉंबिनेशन इसे क्लासी बनाने का काम कर रहा था साड़ी के साथ क्यारी किया गया ब्लाउस आगे से सिंपल था लेकिन पीछे से मोतियों का इस्तिमाल किया गया था वही दूसरी स्ट्रैपी गाउन लुक के साथ आलिया ने मैचिंग ज्वेलरी और रिंग पहनी थी आलिया की ज्वेलरी ही सबसे खास थी जो बुल्गारी लेबल की बताई जा रही है वेबसाइट के मुताबिक के बुल्गारी नेकलेस रिंग की कीमत करीब 20 करोड रूपे है मोतियों की बात करी तो आलिया को परल बहुत पसंद है और उन पर ये खूब चचते भी है फिर वो मोतियों से बनी ज्वेलरी हो या ड्रेस आलिया में पोचर मुवी के रिलीस इविंट में आलिया ने ब्लाक अलर की साडी पहनी थी जिसके बॉर्डर पर बारी कोल्डन की नारी लगी थी हालाकि साडी के पल्लू पर भी इसके साथ आलिया ने बारी स्ट्रैप वाला ब्लाउस केरी किया था और साथ में पहनी थी pearl जोलरी गले में उन्होंने layered pearl चोप कर पहना था और साथ में matching pearl stud इस लोग को काफी पसंद किया गया था हाला कि कुछ ने तो उन्हें दिपिका की कौपी तक कह दिया इससे पहले भी आलिया एक pearl से सजी ड्रेस पहन चुकी है पर्ल से डिटेलिंग में सजा frog gown उन्होंने कांस फिल्म फेस्टिवल में पहना था आलिया भट ने कांस में मोतियों का जादू दिखाया था और अपने debut में ही उन्होंने सब का दिल जीत लिया उन्होंने सिंड्रेला लुक देने वाला pearl gown पहना था जुस पर एक लाग के करीब मोती लगे थे इसके साथ आलिया ने ज्वैलरी भी पर्ल्स की ही पहनी थी तो देखा आपने आलिया भट की ये मोतियों से सजी ड्रेसिस आपको कौन सी ज्वैलरी और ड्रेस सबसे जादा पसंद आई हमें कमेंड बॉक्स में बताना न भूले